ब्लास्टुला स्टेज में माइक्रोमियर्स तेज़ी से विभाजन करके कई सारे ब्लास्टोमियर का निर्माण करते हैं, जबकि वृहद कोरक खंड यानी मैक्रोमियर्स में कोई विभाजन नहीं होता है। लघु कोरक खंड यानी माइक्रोमियर्स में भीतर की ओर कशाभ यानी फ्लैजिला का विकास हो जाता है। एम्ब्रियो के वृहद कोरक खंड यानी मैक्रोमियर की ओर वाले गोलार्ध के मध्य एक छिद्र विकसित हो जाता है, जो ब्लास्टोसील गुहा में खुलता है। इस छिद्र को ब्लास्टोपोर यानी भ्रूण मुख कहते हैं। भ्रूण अपने पोषण के लिए इसी मुख से निकटवर्ती एमीबोसाइट कोशिकाओं का भक्षण करता है। अतः इस भ्रूणीय अवस्था को stomoblastula S T O M O B L A S T U L A stomoblastula कहते हैं। डेवलपमेंट की तीसरी अवस्था एम्फीब्लास्टुला लार्वा होती है। स्टोमोब्लास्टुला में प्रतिपन यानी inversion I N V E R S I O N inversion की क्रिया होती है, जिसके कारण इसका अंदर का भाग उलट कर बाहर आ जाता है, जिससे कोरक खंड यानी ब्लास्टोमियर के बाहरी सिरे भीतर की ओर व भीतर के सिरे बाहर की ओर हो जाते हैं। इसके परिणाम स्वरूप माइक्रोमियर्स यानी लघु कोरक खंडों के कशाभी भाग बाहर की ओर आ जाते हैं। इस अवस्था को एम्फीब्लास्टुला लार्वा अवस्था कहते हैं, क्योंकि इसके आधे भाग में कशाभ होते हैं व दूसरे आधे भाग में कशाभ नहीं होते हैं। कशाभ वाले भाग इस लार्वा के अग्रभाग यानी एंटीरियर रीजन को बनाते हैं व अकशाभी भाग इस लार्वा का पिछला भाग बनाता है। अब यह एम्फीब्लास्टुला लार्वा अपने कशाभ की सहायता से मातृकोशिका यानी मदर स्पंज के कोएनोसाइट स्तर में से रास्ता बनाता हुआ स्पंज गुहा यानी स्पंजोसील में आ जाता है। वह जलधारा के साथ ऑस्कुलम से बाहर निकल जाता है। वह स्वतंत्र रूप से तैरने लगता है। चौथी अवस्था गैस्ट्रुला। कुछ समय पश्चात एम्फीब्लास्टुला स्थिर हो जाता है। वह इसमें गैस्ट्रुलेशन यानी गैस्ट्रुला भवन की क्रिया होती है। इस क्रिया में कशाभित लघु कोरक खंड माइक्रोमियर्स वाले गोलार्ध भीतर की ओर धंसने लगते हैं। ठीक उसी तरह है जैसे गुब्बारे को उंगली से दबाया जब जाता है तो वह बाहर का सिरा अंदर धंसने लगता है। कशाभी यानी फ्लैजिलेटेड कोशिकाएँ भीतर धंसने की क्रिया अंतर्वलन इनवेजिनेशन कहलाती है। अंतर्वलन यानी इनवेजिनेशन के कारण ब्लास्टोसील धीरे धीरे विलुप्त हो जाती है तथा नई गुहा यानी कैविटी का विकास होने लगता है। यह गुहा कशाभी कोशिकाएँ यानी फ्लैजिलेटेड सेल्स से अस्तरित होती हैं व भविष्य में स्पंज गुहा बनाती हैं। इसके छिद्र को ब्लास्टोपोर कहते हैं। भीतर धंसते कशाभी कोशिकाएँ दीर्घ कोरक खंडों के ठीक नीचे पहुंचकर भ्रूण को द्विस्तरीय यानी कि बाईलेयर बना देती है। इस अवस्था को गैस्ट्रुलेशन या गैस्ट्रुला अवस्था कहते हैं। गैस्ट्रुला शीघ्र ही अपने कोरक रंध्र यानी ब्लास्टोपोर वाले सिरे से आधार तल यानी सबस्ट्रेटम पर चिपक जाता है, जिससे कोरक रंध्र ब्लास्टोपोर बंद हो जाता है। दूसरे मुक्त सिरे की तरफ़ यह वृद्धि कर लंबा व बेलनाकार बन जाता है। इसके शीर्ष यानी एंटीरियर फ्री एंड स्वतंत्र सिरे पर ऑस्कुलम का विकास हो जाता है। इसके दोनों स्तर मीजोहाइल के जेली सदृश पदार्थ का स्रवण सेक्रीशन करते हैं। दोनों स्तर की कुछ कोशिकाएँ एमीबॉइड होकर मीजोहाइल में चली जाती हैं तथा विभिन्न कार्य के लिए रूपांतरित हो जाती हैं।
बाहरी स्तर की कई कोशिकाएँ पोरोसाइट के रूप में रूपांतरित यानी मॉडिफाई होकर ऑस्टिया का निर्माण करते हैं। इस प्रकार भ्रूण यानी एम्ब्रियो एक यंग स्पंज बन जाता है। इस अवस्था को ओलिंथस अवस्था O L Y N T H U S Olynthus अवस्था या ओलिंथस स्टेज कहते हैं। इसके आधारी यानी बेसल सतह पर पतली पतली नलिकाएँ अर्थात स्टोलॉन का विकास करते हैं तथा ये नलिकाएँ आधारी सतह पर फैलने लगती हैं। स्टोलॉन से ही मुकुलन यानी बडिंग के द्वारा नई कलिकाओं का विकास होता है तथा कुछ समय में Leucosolenia की कॉलोनी विकसित हो जाती है।